जय माता दी दोस्तों, आने वाली वट सावित्री व्रत के लिए आप सभी माताओं बहनों को ढेर सारी शुभकामनाएं। भगवान श्री हरि विष्णु आपकी जोड़ी हमेशा सलामत रखें और आप जीवन पर्यंत अपने पति की लंबी आयु के लिए उनके स्वास्थ्य की कामना को लेकर इस व्रत को करती रहें। इसी कामना के साथ आज का जो वीडियो है वो मैं शुरू कर रही हूँ। दोस्तों, आज के वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ वट सावित्री व्रत में सिंगार की जो चीज़ें होती हैं वो अगर हम चढ़ाते हैं तो हमें क्या करना चाहिए, किसे देना चाहिए, किसे नहीं देना चाहिए, बहुत ही डिटेल से बात जो है वो करने वाली हूँ। देखिए, एक तो होता है कि बहुत सारे लोगों के यहाँ, जिनके यहाँ चलता है, मैं ऐसे नहीं कह रही हूँ सबके यहाँ चलता है, क्योंकि नियम बहुत सारे लोग अलग-अलग बना लेते हैं। कई बारी ये कहीं देखने को ही नहीं मिलते हैं, लेकिन नई-नई माताओं बहनों के द्वारा ये नियम जो है वो बना दिए जाते हैं। और कई बार ये नियम जो है वो हमारे बड़े बुजुर्ग कर रहे होते हैं। अगर कर रहे होते हैं तब तो बात ही अलग होती है, लेकिन अगर नहीं हो रहा है तो उसको नए सिरे से नहीं करना चाहिए। जैसे बहुत सारे लोग अभी वट सावित्री व्रत आएगा तो उनके यहाँ ऐसा नियम होगा कि एक थाली जो है उसमें पूरा जो सामान है श्रृंगार का या साड़ी है वो चढ़ाते हैं और उसके बाद उठा के अपनी सास को दे दिया जाता है। बहुत सारे लोगों के यहाँ चलता है, बहुत सारे लोगों के यहाँ नहीं चलता है। अगर आपके यहाँ चलता है तो आप इस नियम को करें, अगर नहीं चलता है तो नए तरीके से किसी भी चीज़ की शुरुआत जो है वो नहीं करनी चाहिए। अगर आपको अपनी सासू माँ को साड़ी देना है या जो श्रृंगार है वो देना है तो आप बेशक दीजिए, लेकिन अगर आपके यहाँ की ये प्रथा नहीं है कि नहीं आ, मतलब वट सावित्री में नहीं चलता नहीं है लेकिन आप फिर भी उनको दे रहे हैं तो ये नहीं करना चाहिए। अगर आपके यहाँ की ऐसी मान्यता है तो आप बेशक उनको दे सकते हैं। और दूसरा क्या है, जैसे वट सावित्री व्रत जो है वो जो माताएं बहनें रखती हैं, एक तो अपने पति के लिए कोई भी वस्त्र जैसे बनियान हो गई या सैंडो या मान लीजिए टी शर्ट शर्ट जो भी है वो पूजा में प्रसाद के तौर पे चढ़ाती हैं, फिर वही अपने पति को देती हैं प्रसाद के तौर पे। तो एक तो ये अलग चीज़ है। दूसरी, बहुत सारी माताएं बहनें हैं और यहाँ पे मैं ये बोलना चाहूँगी कि वट सावित्री व्रत में जो श्रृंगार है वो बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण है। जो भी माताएं बहनें हैं उनको श्रृंगार जो है वो अवश्य रूप से चढ़ाना चाहिए, भले ही उनके यहाँ थाली चलती हो सास की ना चलती हो, लेकिन श्रृंगार जो है वो वट वृक्ष के नीचे ज़रूर चढ़ाना चाहिए। बहुत ज़्यादा अगर सामान नहीं है तो सिंदूर, बिंदी और आलता चूड़ी इतना ज़रूर चढ़ाएं। अगर नहीं, वो भी नहीं हो पा रहा है तो जो सिंदूर है और जो आलता है और जो चूड़ी है वो ज़रूर चढ़ाएं। इस तरीके से जितना हो सके आपसे वो श्रृंगार जो है वो ज़रूर चढ़ाना चाहिए।
और वो जब सिंगार हम वट वृक्ष के नीचे चढ़ाते हैं सिंगार की लंबी आयु के लिए, तो वो जो सिंगार हम चढ़ाते हैं उसमें से प्रसाद के तौर पे कुछ आप ले सकते हैं और कुछ जो है वो वहीं पे छोड़ दिया जाता है। और बहुत सारे लोग ऐसा भी करते हैं कि किसी आ, मतलब किसी को दान में देते हैं, जैसे आ, कि वो जो सिंगार है वो वो उठा के और किसी मंदिर में दान में दे देते हैं, या आ, किसी अगल बगल पड़ोसी जो हैं वो उनको दान में दे देते हैं, वो जो सिंगार की चीज़ें होती हैं वो। बहुत सारे लोगों के यहाँ ऐसा चलता है कि एक जो बांस का पंखा है वो लिया जाता है, उसके ऊपर पूरा सिंगार जो है वो रख के और किसी ब्राह्मणी को दान में दिया जाता है। सब जगह के, क्योंकि देखिए स्टेट बदलते हैं तो हर जगह का थोड़ा-थोड़ा जो नियम है वो अलग होता चला जाता है, बदलता चला जाता है। आपके यहाँ आपकी बड़े बुजुर्ग जो हैं वो किस प्रकार से करते थे आप उस प्रकार से कीजिए। अगर आपके यहाँ ये मान्यता है तो कीजिए, अगर नहीं है तो मत कीजिए। लेकिन हाँ, सिंगार जो है वो ज़रूर चढ़ाना चाहिए, क्योंकि सिंगार जो है वो ये अपने पति की लंबी आयु के लिए, सुहाग के लिए, इसलिए वट वृक्ष के नीचे सिंगार जो है वो अवश्य रूप से चढ़ाएं। और उस सिंगार को मान लीजिए बिछिया अगर आपने चढ़ा दी है, बहुत सारी माताएं बहनें हैं जो चांदी की बिछिया जो है वो वट वृक्ष के नीचे चढ़ाती हैं, तो वो प्रसाद के रूप में आप पहन सकती हैं। देखिए मैं बोल दूं कि नहीं वो आपको ब्राह्मणी को दान में देना है, कोई नहीं करता है भाई। दिखाने के लिए चाहे कोई कुछ भी दिखा दे कि नहीं हमने सोने का ये बनवा के उसको दान दिया, कोई कुछ नहीं करता है। जो चांदी का बिछुआ आप चढ़ा रहे हैं या पायल चढ़ा रहे हैं या श्रृंगार की जो भी महंगी चीज़ें चढ़ा रहे हैं, वो हर व्यक्ति यही चाहता है कि वो प्रसाद के तौर पे वहाँ पे वट वृक्ष के नीचे सावित्री माता की फ़ोटो में छुआ के और अपने लिए रख लेगा। सब ऐसा सोचते हैं। इतना महंगा महंगा कोई दान जो है वो भैया बहुत बड़ा दिल वाला होगा तो हो सकता है कर भी दे, नहीं तो प्रसाद के तौर पे वहाँ पे चढ़ा के और फिर स्वयं धारण कर लेते हैं। उसी प्रकार से सिंदूर या बिंदी या आलता या चूड़ियाँ जो भी श्रृंगार अगर चढ़ा रहे हैं उससे आपको थोड़ा-थोड़ा वहीं पे छोड़ देना चाहिए और थोड़ा स्वयं प्रसाद के रूप में घर ले आना चाहिए और वो आपको धारण कर लेना चाहिए। जैसे आपने मान लीजिए सात या एक दर्जन या दो दर्जन चूड़ियाँ चढ़ाई हैं, उसमें से आपको थोड़ी बहुत छोड़ देनी चाहिए, बाकी प्रसाद के तौर पे ले आ सकते हैं। या आपने बिंदी जो है वो ली है तो आप जो सावित्री जी हैं उनको बिंदी लगा लीजिए, बाकी आप ले आ सकती हैं। या आप चाहें तो अपने माथे पे बिंदी लगा लें, पत्ता वहीं छोड़ दें। आपको जैसा ठीक लगे, आपके जैसे बजट में है उस हिसाब से आपको कर लेना चाहिए। बहुत ज़्यादा ताम झाम जो है वो करने की ज़रूरत नहीं होती है। सबके बजट में बहुत सारी चीज़ें जो है वो नहीं होती हैं। आपके बजट में क्या है, आप क्या कर सकते हैं, उस हिसाब से कीजिए। देखिए पूजा जो है वो तीन तरीके की होती है। आप जिस भी प्रकार से बड़ी मंझली छोटी जो भी पूजा करने के सामर्थ्य में है आप उस हिसाब से कर सकते हैं। कोई एक ज़बरदस्ती नहीं है कि नहीं आपको इसी प्रकार से करना है, जिस प्रकार से आपका बजट है उस हिसाब से आपको पूजा जो है वो करनी चाहिए, सिंगार जो है वो चढ़ाना चाहिए। हो सके तो ज़्यादा से ज़्यादा सामान चढ़ाएं अगर आपके बजट में है, नहीं है तो जितना चढ़ सकता है उतना आप चढ़ा सकती हैं। और जैसे मैंने बता दिया, अगर आपके यहाँ सास को देने का रिवाज है तो आप वो करें। अगर पंखा में मतलब जो बेना है उसमें रख के ब्राह्मणी को देने का रिवाज है तो आप वो करें। अगर वट वृक्ष के नीचे चढ़ा के थोड़ा वहाँ पे छोड़ के थोड़ा स्वयं लगा सकते हैं तो आप इस प्रकार से कर सकते हैं। और ये सबसे मुझे उत्तम लगता है कि प्रसाद के तौर पे स्वयं भी धारण कर लो, वट वृक्ष के नीचे भी छोड़ दो, प्रणाम कर लो, ये मुझे सबसे अच्छी चीज़ जो है वो लगती है। और हमारे यहाँ का नियम भी यही है। आपके यहाँ कैसा नियम है आप मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए। और वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब और वीडियो को लाइक करना बिल्कुल भी ना भूलें। आज का वीडियो यहीं पे समाप्त कर रही हूँ दोस्तों। जय माता दी।